चेहरा आपका CM नहीं है आपके शासित राज्यों में किसका जवाब अभी तक नहीं मिला है सुधान चुजी पहुंचिये तो वहाँ हाँ बिल्कु जवाब देता हूँ अरे साब हम तो दलित राश्टी अद्यक्ष बना चुके हैं जिस समय 1995 में उस समय की सबसे वड़ी दलित रेता उस समय की मायावती जी पे कातिलाना हमला हुआ था मोतिलाल वोरा जी गवर्नर थे एक चुन नहीं बोली थी बचाने कौन गया था भाजपा के देता स्वर्गी ब्रंदत दिवेदी और जिसके लिए एलानिया बयान था मायावती जी का उन्होंने राखी बादी थी अगर ब्रंदत दिवेदी नहीं होते तो जीवी तो बचना मुश्किल था जान से मारा जा रहा था कॉंग्रेस का शासन था मुलाहिम सिंग के साथ मिल के कर रहे थे इसलिए कितना किया है आद दली चंबरा कामर्थ दिखाई पड़ता है तो जी जी आने के बाद चाय पर चाय भी पी चुके है एक बड़ एक बार पवंजी चाय पर एक सकंड चाय आपके हो गई है जरा सब मुझे बताईए पहले पवंजी एक सेकंड इमानदार जवाब दीजेगा क्या आपकी पार्टी को यह एहसास हो गया है कि अब सिद्धू से खेलना आग से खेलने के बरावर है उनकी नाराजगी आप लोग मोल नहीं लेना चाहते है क्योंकि जब हरी श्रावत तुरंद चैनी सापके मुख्यमंजी बनाए जाने के बाद जब यह बयान वो दे रहे हैं एक तरफ स्वेरिंग इन है और दूसी तरफ वो कहते हैं कि उनका चेहरा होगा तो आप लोग डरे हुए है अब आप लोगों को यह एहसास है यह रा अमाम लोग प्रदेश अध्यक्ष के मातहत रहकर यह हमारे लोगतांत्रिक प्रक्रिया है हमारी पार्टी की कि सरकार संगठन के अधीन मानी जाती है संगठन जवाब दे होता है क्योंकि मैनिफेस्टों लेकर फिर वही संगठन जाता है चुनार लड़ने उसमें कोई गलत अगर बंगारू लक्ष्मन जी जो कि भारती जंता पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष ते और रंगे हाथों रिश्वत लेते हुए पकड़े गए अगर वो दलित नहीं हो थे तो क्या यह लोग उन्हें हटाते यह बहुत गंभीर और गहरा प्रस्ण है अगर वो अपरक स्मता बित यहां आपकी समता और समरस्ता में जो इंतर है जो और आरे से से सिंखाया जाता है लंग कि नारा तो एक हुआ एक मंदिर एक संटान का और असलीयत यह जैकर और आपने मायंवति ची alte रिखाए पर पहचान की बात हो रहे है पवन जी तो आदमी ऐसे ही देखा जाएगा हर पुलिटिकल आदमी को ये देखा जाता रहा है इस देश में तो फिर वीज़ेपी पूच्टी है कि राश्च्वपति अभी कौन है है हम अब इसमें नहीं उनको कोई बोल रहे हैं कि राश्तिक होना